नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कांग्रेस ने हरियाणा विधानसभा चुनाव की वोटिंग के दौरान कई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों में खराबी का आरोप लगाया है। खराबी का आरोप लगाते हुए चुनाव आयोग से इसकी बड़ी शिकायत की है। हरियाणा के 20 विधानसभा क्षेत्रों के कांग्रेस उम्मीदवारों ने चुनाव आयोग को अपनी लिखित शिकायत में आरोप लगाया है कि 8 अक्टूबर को गिनती के दौरान हुए कुछ EVM की बैटरियां निन्यानवे परसेंट चार्ज थीं। ये शिकायतें हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की करारी हार के बाद आई हैं। राज्य में भाजपा 10 साल की सत्ता विरोधी लहर के बावजूद बहुमत हासिल करने में सफल रही, लेकिन कांग्रेस ने अपनी शिकायतों में हरियाणा विधानसभा चुनाव परिणाम को अप्रत्याशित बताते हुए कुछ सीटों पर EVM में विसंगतियों का आरोप लगाया है। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने ट्विटर पर एक पोस्ट में लिखा, चुनाव आयोग को 9 अक्टूबर को सौंपे गए मेमोरेंडम को आगे बढ़ाते हुए हमने अब हरियाणा में 20 विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव प्रक्रिया में गंभीर और स्पष्ट अनियमितताओं को उजागर करते हुए ज्ञापन सौंपा है। हमें उम्मीद है कि चुनाव आयोग इस पर ध्यान देगा और उचित निर्देश जारी करेगा। आपको बता दें, चुनाव आयोग को सौंपे गए कांग्रेस पार्टी के ज्ञापन में कहा गया है, हम अपने संलग्न शिकायतों पर तत्काल कार्रवाई करने और ये सुनिश्चित करने का अनुरोध करते हैं कि इन निर्वाचन क्षेत्रों की सभी EVM को तुरंत सील कर दिया जाए। ये भी अनुरोध है कि हमारी शिकायतों पर एक विस्तृत जांच शुरू की जाए और इसे समयबद्ध तरीके से पूरा किया जाए। कांग्रेस वरिष्ठ नेताओं ने चुनाव आयोग के अधिकारियों से मुलाकात की और लिखित रूप में 7 शिकायतें सौंप दी हैं। उन्होंने कहा है कि वे अपने कुछ अन्य उम्मीदवारों की ओर से ऐसी और भी शिकायतें विस्तार से पेश करेंगे। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त को दिए गए ज्ञापन में कांग्रेस ने कहा, हमारे बड़ी संख्या में उम्मीदवारों के सामने आने वाली समस्याओं में से एक EVM और उनकी बैटरी क्षमता से संबंधित थी। इसमें कहा गया है कि EVM का इस्तेमाल 5 अक्टूबर को हुए हरियाणा विधानसभा चुनाव के दौरान पड़े वोटों की गिनती के लिए किया गया था। आपको बता दें कि जिन 20 सीटों का जिक्र किया गया है वो 20 सीटें नारनौल, करनाल, डबवाली, रेवाड़ी, होडल, कालका, पानीपत सिटी, इंद्री, बड़खल, फरीदाबाद, एनआईटी, नलवा, रानिया, पटौदी, पलवल, बल्लभगढ़, बरवाला, उचाना कला, घरौंडा, कोसली, बादशाहपुर विधानसभा क्षेत्र है। कांग्रेस ने सीधे तौर पर यहां से शिकायत दर्ज करवाई है। अब देखना होगा कि क्या इस पूरे मामले में चुनाव आयोग कोई संज्ञान लेता है या फिर नहीं।